नमस्कार, आज की खबर चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी खबरें लेकर आए हैं। हम आपको बताएंगे दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए हैं दोस्तों आठ बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है महाराष्ट्र से। हम आपको बताएंगे दोस्तों, यदि आप महाराष्ट्र के अंदर प्लास्टिक का उपयोग करते हुए पकड़े जाते हो दोस्तों, तो आपके ऊपर भारी भरकम जुर्माना लग सकता है, क्योंकि दोस्तों महाराष्ट्र के अंदर अब प्लास्टिक बैन हो गया है। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराएंगे कि जुर्माना कितना लगाया है सरकार ने। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों दिल्ली से। हम आपको बताएंगे दोस्तों, सबसे सुरक्षित इलाके के अंदर दिल्ली छावनी में सेना के एक अफसर की पत्नी का गला रेत कर हत्या कर दी गई है। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराएंगे। तीसरी बड़ी खबर है दोस्तों किसानों के लिए। हम आपको बताएंगे दोस्तों, उत्तर भारत के अंदर मानसून शीघ्र आ रहा है, जल्दी आ रहा है। हम आपको बताएंगे दोस्तों तारीख मानसून आने की। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, ईद पर गले मिलना एक लड़की को भारी पड़ गया। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराएंगे। हम आपको बताएंगे दोस्तों, इस लड़की के खिलाफ फतवा भी जारी हो चुका है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, यदि आप रेलवे के अंदर कांस्टेबल या सब इंस्पेक्टर बनना चाहते हो तो दोस्तों हम आपको बताएं, रेलवे ने नौ हज़ार सात सौ उनतालीस पदों के लिए आवेदन मांगे हैं। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराएंगे कि आप आवेदन कहां जमा कराओगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, यदि आपका सपना है कि आप स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में जाकर एमबीए का कोर्स करें तो दोस्तों आपको जानना होगा कि वहां पर एमबीए का कोर्स करने के लिए कितना खर्चा आता है। हम आपको पूरे खर्चे के बारे में बताएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, यदि आप अमेजन के प्राइम मेंबर बनना चाहते हो तो दोस्तों आपके लिए खुशखबरी है। हम आपको बताएं दोस्तों, पहले अमेजन का जो प्राइम मेंबरशिप था वह एक साल के लिए था, लेकिन दोस्तों अब एक महीने का भी प्राइम मेंबरशिप अमेजन ने लॉन्च कर दिया है। यदि आप दोस्तों एक महीने का प्राइम मेंबरशिप लेना चाहते हो अमेजन की, तो दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आप एक सौ उनतीस रुपये खर्च करके यह प्राइम मेंबरशिप ले सकते हो। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराएंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों, यदि आप शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड हो और दोस्तों यदि आप शेयर मार्केट से पैसा कमाना चाहते हो, दोस्तों हम आपको बताएंगे चार शेयरों के नाम जिनको लेकर दोस्तों आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर बीस परसेंट रिटर्न प्राप्त कर सकते हो। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराएंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा खबरों का सिलसिला और पहली खबर हम लेते हैं हमारी आज की पहली बड़ी खबर है महाराष्ट्र से। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, महाराष्ट्र के अंदर प्लास्टिक बैन हो गया। हाँ दोस्तों, यदि आप महाराष्ट्र के अंदर प्लास्टिक का उपयोग करते हुए पकड़े गए तो दोस्तों आपके ऊपर भारी भरकम जुर्माना लग सकता है। हम आपको बताएं दोस्तों, महाराष्ट्र के अंदर 23 मार्च को राज्य सरकार ने एक बार इस्तेमाल करने वाली प्लास्टिक की थैलियाँ, चम्मच, प्लेट, पीईटी और पीईटी बोतल, प्लास्टिक थर्माकोल जैसे उत्पाद दोस्तों उनको बंद करने का फैसला ले लिया है। और दोस्तों हम आपको बताएं, इनका उत्पादन, इस्तेमाल, बिक्री, वितरण और प्लास्टिक सामग्री के भंडारण पर भी पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। हम आपको यह बात बताएं दोस्तों कि जुर्माना कितना वसूल कर लिया है अब तक। हम आपको बताएं, महाराष्ट्र में प्लास्टिक के ऊपर जो ये शनिवार गया है दोस्तों, कल उसी दिन से बैन लग गया था। और दोस्तों हम आपको बताएं, एक दिन के अंदर ही बहत्तर लोगों पर जुर्माना किया गया। और दोस्तों इन बहत्तर लोगों से तीन दशमलव छः लाख रुपए वसूल किए गए। हाँ दोस्तों, साढ़े तीन लाख रुपए के आसपास इन बहत्तर लोगों से सिर्फ एक दिन, मतलब शनिवार से बैन शुरू हो गया था और शनिवार को दोस्तों बहत्तर लोगों से साढ़े तीन लाख रुपए वसूल कर लिए गए। अब हम आपको ये बताने जा रहे हैं दोस्तों कि जुर्माना कितना कितना लगाया जा रहा है। हम आपको बताएं दोस्तों कि यदि आप प्लास्टिक का इस्तेमाल करते हुए पकड़े जाते हो दोस्तों, तो पहली बार यदि आप पकड़े जाते हो तो दोस्तों आपके ऊपर सिर्फ पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। लेकिन दोस्तों आप पहली बार यूज करने के बाद या जुर्माना लगाने के बाद भी दोस्तों आप बाज नहीं आते हो, दूसरी बार भी आप प्लास्टिक का इस्तेमाल करते हुए पकड़े जाते हो तो दोस्तों जुर्माना बढ़ जाएगा और लग जाएगा दोस्तों दस हज़ार रुपये का। और यदि दोस्तों आप तीसरी बार भी प्लास्टिक का उपयोग करते हुए पकड़े जाते हो तो दोस्तों हम आपको बताएं कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी आपको। हम आपको बताएं पच्चीस हज़ार रुपये का तो आपके ऊपर जुर्माना लगाया जाएगा और दोस्तों तीन महीने की आपको जेल की सज़ा भी हो सकती है। तो दोस्तों यदि आप महाराष्ट्र के अंदर रहते हो तो दोस्तों आप प्लास्टिक का उपयोग ना करें, नहीं तो दोस्तों आपको भारी भरकम जुर्माने से गुजरना पड़ेगा। दोस्तों यह हमारी आज की महाराष्ट्र के बारे में पूरी खबर। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दिल्ली से। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, दिल्ली छावनी में सेना के एक अफसर की पत्नी का गला काटकर हत्या कर दी गई है। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, यह घटना घटित हुई है दिल्ली छावनी के अंदर। दिल्ली छावनी के अंदर दोस्तों सेना के एक अफसर की पत्नी का गला काटकर हत्या कर दी गई है और दोस्तों उसकी लाश लहूलुहान हालत में छावनी क्षेत्र में मिलने से पूरे इलाके में दहशत फैल गई है। और हम आपको यह बताएं दोस्तों, दिल्ली छावनी का जो इलाका है दोस्तों वह काफ़ी संवेदनशील माना जाता है, सुरक्षा की दृष्टि से काफ़ी मजबूत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है। लेकिन दोस्तों यहीं पर सेना के अफसर की जो बीवी है दोस्तों उसकी गला काट कर हत्या कर दी गई है। हम आपको बताएं दोस्तों, मृतका की पहचान हो चुकी है, इसका नाम शैलजा बताया गया है। और दोस्तों हम आपको बताएं, जो मृतका का पति है दोस्तों वो सेना के अंदर मेजर है। और हम आपको ये बात बताएं दोस्तों, ये घटना कब घटित हुई, हम आपको बताएं दोस्तों, जानकारी के अनुसार जो शैलजा शनिवार को सुबह 10 बजे आर्मी के बेस अस्पताल में आर्मी की गाड़ी से ही फिजियोथेरेपी कराने के लिए गई हुई थी। और दोस्तों दोपहर के एक बजकर अट्ठाईस मिनट पर दिल्ली छावनी मेट्रो स्टेशन के पास वरार स्क्वायर में सड़क पर शैलजा की लहूलुहान हालत में लाश मिली थी। और दोस्तों हम आपको यह बताएं, घटना के करीब चार घंटे बाद जो शैलजा का पति है दोस्तों नारायण, उसने दोस्तों गुमशुदगी की जो शिकायत दोस्तों वह पुलिस के अंदर दर्ज करवाई थी। दोस्तों पुलिस जांच के अंदर लग गई है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, मानसून आ गया है। हम आपको मानसून के बारे में पूरी खबर बताने जा रहे हैं। दोस्तों मानसून आने से हमारे चेहरों के ऊपर खुशियां छा जाती है। जब भी हम आसमान के अंदर घनघोर बादल देखते हैं दोस्तों, और दोस्तों हमारे मन के अंदर जैसे मोर नाचने लगते हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, मानसून आने से सभी को फ़ायदा रहता है, चाहे वो किसान हो, आम आदमी हो, चाहे वो पशु पक्षी हो। क्योंकि दोस्तों मानसून आने से एक तो फसलें बढ़िया होती है दोस्तों, पूरे वातावरण के अंदर ठंडक हो जाती है दोस्तों, और जो पशु पक्षी है, इंसान है, उनको पीने के लिए पानी मिल जाएगा। हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, 12 दिनों से जो मानसून कमज़ोर पड़ा हुआ था दोस्तों, वह शनिवार को सक्रिय हो चुका है। और दोस्तों मौसम विभाग का यह कहना है कि 48 घंटों के भीतर मानसून झारखंड एवं बिहार में आ जाएगा। और दोस्तों मौसम विभाग का यह भी कहना है कि उत्तरी पश्चिमी राज्यों जैसे उत्तर प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, दिल्ली, हरियाणा आदि के लिए भी राहत की खबर आई है। हम आपको यह बात बताएं दोस्तों, 27 जून को मानसून इन राज्यों में आ जाएगा। और हम आपको यह बात भी बताएं दोस्तों, मौसम विभाग के अनुसार शनिवार को मानसून फिर से जोर पकड़ लिया है। और हम आपको इस बात की भी जानकारी दे देते हैं दोस्तों कि अरब सागर, महाराष्ट्र, गुजरात के कई हिस्सों में मानसून सक्रिय हो चुका है। दो दिनों के अंदर अंदर दोस्तों मानसून छत्तीसगढ़, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और जो बाकी हिस्से हैं दोस्तों सौराष्ट्र, झारखंड, बिहार, मध्य प्रदेश में भी सक्रिय हो जाएगा। दोस्तों सबके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि 27 जून के बाद पूरे उत्तर भारत में मानसून छा जाएगा। और दोस्तों हम आपको बताएं, मानसून अब के अच्छा बताया जा रहा है हर जगह। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, ईद पर गले मिलना एक लड़की को भारी पड़ गया। हाँ दोस्तों, हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराने जा रहे हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों कि किस कदर एक लड़की को गले मिलना भारी पड़ गया। हम आपको बताएं दोस्तों, यह लड़की रहने वाली है मुरादाबाद की। हम आपको बताएं आखिरकार इस लड़की को गले मिलना क्यों भारी पड़ गया, क्या घटना घटित हुई। हम आपको बताएं दोस्तों, सिनेमा हॉल की बाहर की यह घटना है। जब यह लड़की सिनेमा हॉल के बाहर पहुंची तो दोस्तों वहां पर इसने सभी बच्चे बड़े को लाइन में लगा लिया और दोस्तों बारी बारी से ये ईद के दिन सबको गले लगा लगा कर मुबारकबाद दे रही थी। दोस्तों यह बात जो मौलवी है दोस्तों बड़े बड़े, उनको पसंद नहीं आई। दोस्तों उन्होंने इस लड़के के खिलाफ अब फतवा जारी कर दिया है और दोस्तों फतवे में माफ़ी मांगने के लिए कहा गया है। दोस्तों इस लड़की को सोशल मीडिया पर भी ट्रोल किया जा रहा है। तो दोस्तों क्या एक लड़की का लड़कों को ईद के दिन गले मिलना खराब बात है? लड़की ये बात करी है दोस्तों कि ये सोच गलत है, गले मिलना खराब नहीं है, ये सिर्फ सोच गलत है। तो दोस्तों आप क्या सोचते हो इस बारे में, क्या लड़की की सोच गलत है या जो मौलवी है दोस्तों जिन्होंने फतवे जारी किए हैं उनकी सोच गलत है? हम आपको यह बात बताएं दोस्तों कि इस वीडियो को यूट्यूब और सोशल मीडिया जैसी प्लेटफॉर्म है दोस्तों वहाँ पर इतना वायरल कर दिया गया है। दोस्तों यह लड़की पूरे भारतवर्ष में मशहूर हो गई है। हम आपको बताएं दोस्तों, इस लड़की का घर से बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया है। हम आपको बताएं दोस्तों, यह लड़की न तो रिश्तेदारों के यहाँ जा सकती है, न दोस्तों से मिल सकती है, न कॉलेज जा सकती है। हम आपको बताएं दोस्तों, यह लड़की जहाँ पर भी जाती है इससे सिर्फ एक ही सवाल पूछा जाता है कि उसने ऐसा क्यों किया। हाँ दोस्तों, यह सवाल इसको हरदम पूछा जाता है और इस सवाल का जवाब इसके पास नहीं है। इसने साफ-साफ कह दिया कि ईद का मौका था, इस कारण से मैं गले मिल रही थी। लेकिन दोस्तों यह बात किसी भी मौलवी को हजम नहीं हो रही है। हम आपको बताएं दोस्तों, इस लड़की को काफ़ी सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जा रहा है। देखना है दोस्तों कि आगे क्या होता है, आगे जो धर्म के ठेकेदार है बड़े-बड़े, वह क्या निर्णय लेते हैं। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, रेलवे विभाग के अंदर यदि आप नौकरी करना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं दोस्तों, आपके लिए खुशखबरी है। हम आपको बताएं दोस्तों, रेलवे विभाग ने कौन-कौन से पदों पर वैकेंसियां निकाली है, कितनी वैकेंसी निकाली है, इसके लिए योग्यता क्या मांगी है, आपको कब तक अप्लाई करना है। दोस्तों हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, रेलवे ने दो पदों के लिए नौ हज़ार सात सौ उनतालीस वैकेंसी निकाली है। हम आपको बताएं दोस्तों, यह दो पद कौन-कौन से हैं। पहला पद है दोस्तों कांस्टेबल का पद, दूसरा पद है सब इंस्पेक्टर का पद। हम आपको बताएं 1 जून 2018 से जो ऑनलाइन पंजीकरण है दोस्तों वह शुरू हो चुका है और दोस्तों आवेदन की अंतिम तिथि है 30 जून 2018। हाँ दोस्तों, आप 30 जून 2018 तक आवेदन कर सकते हो। हम आपको यह बात बताएं दोस्तों, आप आवेदन कहां पर करोगे। हम आपको बताएं दोस्तों, रेलवे विभाग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाकर आप आवेदन कर सकते हो। हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक अपडेट कर दिया है।
हम आपको अब यह बताने जा रहे हैं दोस्तों कि आपका चयन किस आधार पर किया जाएगा। हम आपको बताएं दोस्तों, आपका चयन किया जाएगा पहला लिखित परीक्षा के आधार पर, दूसरा चयन किया जाएगा दोस्तों फिजिकल फिटनेस टेस्ट के आधार पर। हाँ दोस्तों, इन दोनों के आधार पर आपका चयन किया जाएगा। हम आपको अब बताने जा रहे हैं दोस्तों कौन-कौन से पदों पर कितने-कितने आवेदन मांगे गए हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, यदि आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर रहे हो तो दोस्तों हम आपको बताएं कांस्टेबल के लिए पुरुष आवेदन कर सकते हैं चार हज़ार चार सौ तीन पदों के लिए, महिला आवेदन कर सकती है चार हज़ार दो सौ सोलह पदों के लिए। अब हम आपको बता रहे हैं यदि आप सब इंस्पेक्टर बनना चाहते हो तो दोस्तों हम आपको बताएं पुरुष आवेदन कर सकते हैं आठ सौ उन्नीस पदों के लिए और दोस्तों महिला आवेदन कर सकती है तीन सौ एक पदों के लिए। अब हम आपको बता रहे हैं दोस्तों कि आपकी उम्र कितनी मांगी जा रही है। हम आपको बताएं दोस्तों इन पदों पर आवेदन के लिए अभ्यर्थी की जो उम्र है दोस्तों वह न्यूनतम होनी चाहिए अठारह साल और दोस्तों अधिकतम होनी चाहिए पच्चीस वर्ष। हाँ दोस्तों, इससे ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। हम आपको बताएं दोस्तों इन पदों के लिए जो एप्लीकेशन फ़ीस है वह आपको कितनी देनी पड़ेगी। हम आपको पहले बताते हैं जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। हम आपको बताएं दोस्तों जनरल और ओबीसी कैंडिडेट को चालीस रुपये और जबकि दोस्तों जो एससी, एसटी, फीमेल, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए आवेदन निःशुल्क है। अब हम आपको यह बताते हैं दोस्तों जो चयन प्रक्रिया होने वाली है वह किस आधार पर होगी। हम आपको बताएं दोस्तों पहला चरण होगा लिखित परीक्षा का, दूसरा चरण होगा दोस्तों पीईटी का, तीसरा चरण होगा दोस्तों पीएसटी का और दोस्तों जो चौथा चरण होगा वह होगा चिकित्सा परीक्षा का। हम आपको बताएं दोस्तों वेतन के बारे में। हम आपको बताएं जो कांस्टेबल का पद है दोस्तों उसके लिए आपको वेतन मिलेगा दोस्तों प्रारंभिक वह मिलेगा दोस्तों इक्कीस हज़ार सात सौ। और दोस्तों यदि आप सब इंस्पेक्टर की परीक्षा देते हो, पास हो जाते हो दोस्तों, तो दोस्तों आपको वेतन मिलेगा प्रारंभिक पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये। तो दोस्तों यह है पूरी खबर। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों अमेजन के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों अमेजन प्राइम मेंबर बनने के लिए आपको सिर्फ अब एक सौ उनतीस रुपये खर्च करने होंगे। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं पूरी खबर। हम आपको यह बताएं दोस्तों कि पहले अमेजन एक साल का मेंबरशिप जारी कर रखा था और दोस्तों एक साल के लिए अमेजन प्राइम मेंबर बनाने के लिए लेता था नौ सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन दोस्तों अब उसने महीने वाला प्लान लॉन्च कर दिया है। हम आपको बताएं दोस्तों अब एक महीने का यदि आप अमेजन की प्राइम मेंबरशिप लेना चाहते हो तो दोस्तों आपको सिर्फ एक सौ उनतीस रुपये खर्च करने होंगे। लेकिन दोस्तों एक कंडीशन है, एक शर्त है, यदि आप दोस्तों एच डी एफ सी या आई सी आई सी आई बैंक के ग्राहक हो और दोस्तों आपके पास इन बैंकों का डेबिट कार्ड है तो दोस्तों तभी आप एक सौ उनतीस रुपये।
रुपए खर्च करके अमेजन की प्राइम मेंबरशिप ले सकते हो। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं अमेजन ने एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई बैंक के साथ करार कर रखा है। और दोस्तों हम आपको बताएं आपको सिर्फ एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई बैंक के डेबिट कार्ड से ही क्यों परचेज करना है अमेजन की प्राइम मेंबरशिप। हम आपको बताएं दोस्तों, यह इसलिए करना है क्योंकि दोस्तों कि जो अमेजन की प्राइम मेंबरशिप का ऑप्शन है दोस्तों वह हमेशा ऑन रहेगा। हाँ दोस्तों, रिन्यू का ऑप्शन हमेशा ऑन रहेगा। जब भी दोस्तों एक महीना पूरा हो जाएगा अपने आप ही दोस्तों वह रिन्यू हो जाएगा। और दोस्तों रिन्यू कैसे होगा, आप जब शुरू में एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई बैंक के द्वारा परचेज करोगे दोस्तों तो जो कार्ड नंबर है दोस्तों वह वहाँ पर इंक्लूड हो जाएगा। और दोस्तों इंक्लूड होने के बाद जब भी महीने का एंड होगा, जब भी दोस्तों अमेजन की प्राइम मेंबरशिप अपडेट करने का टाइम होगा तो दोस्तों वह अपने आप ही अपडेट हो जाएगी, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस प्रकार ये सर्किल चलता रहेगा। तो दोस्तों यदि आप अमेजन की प्राइम मेंबरशिप लेना चाहते हो तो दोस्तों सिर्फ आपको अब एक सौ उनतीस रुपये ही खर्च करने होंगे। हम आपको बताएं दोस्तों अमेजन की प्राइम मेंबरशिप लेने के बाद आपको क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, जो भी आप शॉपिंग करते हो दोस्तों वह दो तीन दिनों में, सप्ताह भर में ना आकर वन डे डिलीवरी होती है, मतलब एक ही दिन में आपके पास सामान आ जाएगा। दूसरा फ़ायदा यह होता है दोस्तों, जो भी प्राइम वीडियो होते हैं, अच्छे अच्छे मूवीज़ के वीडियो होते हैं दोस्तों, वह आपको देखने को मिलते हैं फ्री में। और दोस्तों अमेजन म्यूजिक होते हैं दोस्तों, वह भी आपको फ्री में सुनने को मिलते हैं। दोस्तों बहुत अच्छी खबर है यदि आप अमेजन की प्राइम मेंबरशिप लेते हो एक सौ उनतीस रुपये में। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, यदि आप विदेश में पढ़ाई करना चाहते हो और दोस्तों आप विदेश में जाकर सबसे महंगे विश्वविद्यालय स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में एमबीए का कोर्स करना चाहते हो तो दोस्तों हम आपको बताएंगे यदि आप विदेश में रहकर स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय के अंदर एमबीए का कोर्स करते हो तो दोस्तों आपको कितनी रकम खर्च करनी पड़ेगी। हम आपको पहले यह बात बताएं दोस्तों, इस विश्वविद्यालय के MBA कोर्स को क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में चौथे स्थान पर रखा गया है। हम आपको अब बताते हैं दोस्तों कि MBA कोर्स करने के लिए आपको कितना पैसा खर्च करना पड़ेगा। हम आपको बताएं दोस्तों, आपको पहले साल खर्च करना पड़ेगा बाईस हज़ार नौ सौ छप्पन डॉलर, अर्थात अगर हम इंडियन रुपीस के अंदर इसको कैलकुलेट करें तो दोस्तों आपको खर्च करना पड़ेगा इकसठ लाख बावन हज़ार दो सौ आठ रुपये। और दोस्तों हम आपको यह ट्यूशन फीस बता रहे हैं, इसके अलावा खर्चा और है। दूसरे साल आपको खर्च करना पड़ेगा दोस्तों बाईस हज़ार एक सौ अस्सी डॉलर। दोस्तों हम आपको बताएं इंडियन रुपीस के अंदर यह बनते हैं उनसठ लाख चौवालीस हज़ार दो सौ चालीस रुपये। हम आपको बताएं दोस्तों यह पैसा आपको खर्च करना पड़ेगा। और दोस्तों इसके अलावा आपको जो डॉक्यूमेंट है और दोस्तों रहने खाने का खर्चा है दोस्तों वह भी आपको अलग से पे करना पड़ेगा। हम आपको बताएं दोस्तों, हमारे भारत देश के जो सबसे अमीर आदमी है दोस्तों मुकेश अंबानी, उनकी बेटी ईशा अंबानी ने दोस्तों यहीं से साइकोलॉजी में बैचलर की डिग्री हासिल करी है। तो दोस्तों यदि आप यहीं से MBA Course करना चाहते हो तो दोस्तों आपको तकरीबन एक करोड़ के आसपास खर्च करना पड़ सकता है। हाँ दोस्तों, क्योंकि इतना महंगा खर्चा आता है यदि आप स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में एमबीए का कोर्स करते हो। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, यदि आप शेयर मार्केट में इंटरेस्ट रखते हो, आप शेयर मार्केट से पैसा कमाना चाहते हो, दोस्तों हम आपको बताएंगे दोस्तों तीन स्टॉक के बारे में। हाँ दोस्तों, तीन शेयरों के बारे में जहां पर दोस्तों आप इन्वेस्ट करके 20% तक रिटर्न प्राप्त कर सकते हो। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराते हैं। हम आपको बता रहे हैं दोस्तों, पहले स्टॉक का नाम है कावेरी सीड। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं कावेरी सीड क्या काम करता है। कावेरी सीड बीज उत्पादक कंपनी। दोस्तों हम आपको बताएं मानसून आ गया है, मानसून आने के बाद दोस्तों बीजों की ज़्यादा ज़रूरत होगी किसानों को। हम आपको बताएं दोस्तों, यदि आप कावेरी सीड में अभी इन्वेस्ट कर देते हो तो दोस्तों हम आपको बताएं आने वाले छः महीनों के अंदर आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। हम आपको यह बात बताएं दोस्तों, आपको कावेरी सीड का स्टॉक खरीद लेना है और लक्ष्य रखना है दोस्तों आपको छः सौ नब्बे रुपये का। हमारा आज का दूसरा बड़ा स्टॉक है दोस्तों सन फार्मा। हाँ दोस्तों, आपको सन फार्मा का जो स्टॉक है वह खरीद के रख लेना है, क्योंकि दोस्तों जो इसका बेस है वह काफ़ी मजबूत बन गया है। दोस्तों इसके बारे में पॉजिटिव खबरें आ रही है। हम आपको बताएं दोस्तों, यूएस एफडीए से हालोल प्लांट को क्लियरेंस मिल जाने से शेयर को लेकर सेंटीमेंट पॉजिटिव बना है। दोस्तों आप बहुत ही अच्छी खबर है सन फार्मा के बारे में। आपको लक्ष्य रखना है दोस्तों सन फार्मा का छः सौ साठ रुपये। हमारा तीसरा बड़ा स्टॉक है दोस्तों महिंद्रा हॉलीडे एंड रिसोर्ट। हाँ दोस्तों, यदि आप इस स्टॉक में निवेश करते हो दोस्तों तो हम आपको बताएं दोस्तों आपको लक्ष्य रखना है तीन सौ नब्बे रुपये का और बहुत ही बढ़िया स्टॉक है दोस्तों, आने वाले समय में बहुत ही चलेगा। हम आपको बताएं कि ये जो तीन स्टॉक हमने आपको बताएं दोस्तों, इनमें आपको छः से लेके बारह महीने तक निवेश करना है। दोस्तों हम आपको बताएं यदि आप बारह महीने तक का निवेश कर देते हो दोस्तों, हम आपको बताएं आपको बीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न प्राप्त होगा। दोस्तों यह है हमारी आज की तमाम खबरें। यदि आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा है तो दोस्तों आप हमारे चैनल के कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें और हमको बताएं दोस्तों कि आपको हमारे चैनल के अंदर क्या पसंद आ रहा है और आप कौन-कौन से कैटेगरी की खबरें और देखना ज़्यादा पसंद करते हो। हम आपको पूरी खबर से अपडेट कराएंगे। हम आपको जो भी आपकी पसंदीदा खबरें हैं उनके बारे में बताएंगे। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे जो वीडियो हैं दोस्तों उनको लाइक देना कभी ना भूलें। नमस्कार।